घर वालों का कहना है कि वो झोला छाप डॉक्टर है, किसी प्रकार की कोई डिग्री उसके पास नहीं है और उसके पास इलाज करवाने से उनके भाई की मृत्यु हो गई। बहन से बातचीत करने का प्रयास किया गया।
वो आया, देखा उसको बुखार था, मेरे भाई को 101 डिग्री बुखार था, वो चेक किया, वही बताया। उसके बाद भी वो तीन टक इंजेक्शन लगाया मेरे भाई को।
बताया नहीं कौन सा
नहीं।
लगातार इस प्रकार के मामले निकलकर सामने आ रहे हैं कि झोला छाप डॉक्टर के पास इलाज कराने से किस प्रकार से लोगों की मृत्यु हो जा रही है, किस प्रकार से हालत और गंभीर हो जा रही है, मगर हालत स्वस्थ नहीं हो रही है। आप लोगों से यही निवेदन है कि किसी भी झोला छाप डॉक्टर के पास ना जाएं। बदलते मौसम और तेज़ गर्मी के कारण आम तौर पर जो है वो बीमारियां बढ़ रही है, बीमारियां फैल रही है। सर्दी, बुखार, दस्त, ये तमाम चीज़ें लोगों को हो रही है और लोग इसे मामूली बीमारी सोचकर या तो मेडिकल से खुद दवाई खरीद कर खा लेते हैं ताकि बीमार छोटी बीमारी तो है और ठीक हो जाएगी, या किसी ऐरे गहरे नत्थु खैरे झोला छाप डॉक्टर से इलाज करवा लेते हैं और फिर परेशानी जो है वो बढ़नी शुरू हो जाती है। ऐसा ही एक मामला निकल कर सामने आया है हथखोज के जितेंद्र पांडे का। हथखोज निवासी जितेंद्र पांडे, तेईस वर्षीय जिसकी उम्र थी, जो बारह चक्का गाड़ी चलाता था। दो दिन पहले वो उसी बारह चक्का गाड़ी में चावल लेकर रायपुर छोड़ने गया था। वहाँ उसकी तबीयत बिगड़ती है, लूज मोशन, दस्त होने लगता है। तब परिवार वाले उसे घर बुला लेते हैं कि भाई घर आ जाओ, आराम कर लो, उसके बाद अपने काम में फिर चले जाना। जब वो घर आता है, घर में रहता है, कल रात हालत स्वस्थ रहती है, खाना पीना खाता है, सुबह उठता है, नहाता है, खाना खाता है, बहन जूस लेकर आती है। जूस पीने के बाद हालत थोड़ी सी बिगड़ने लगती है, फिर से बुखार चढ़ने लगता है, दस्त होने लगता है। माँ आसपास मौजूद एक डॉक्टर को बुलाती है, कथित डॉक्टर, क्योंकि उसके पास जब उससे बातचीत करने का प्रयास किया गया तो जो जानकारी निकल कर सामने आ रही है कि उसके पास किसी प्रकार की कोई डिग्री नहीं थी। वो कथित डॉक्टर था, वो सिर्फ केवल प्रैक्टिस किया करता था। कहाँ से सीखा, कहाँ से प्रैक्टिस करना शुरू किया, इस बात की भी जानकारी अभी स्पष्ट नहीं हो पाई है। डॉक्टर घर आता है, बुखार चेक करता है, घर वालों को बताता है कि 101 डिग्री बुखार है और उसका इलाज करने के एवज में तीन इंजेक्शन लगा देता है। अब वो किस दवाई का इंजेक्शन था, क्या इंजेक्शन था, कोई जानकारी नहीं। जो पेशेंट है, जो मरीज है, वो एक स्थान से उठकर बाथरूम जाता है, वहाँ बेहोश होकर गिर जाता है। तभी माँ चिल्लाने लगती है कि भाई जितेंद्र को क्या हो गया, देखो। बहन दौड़ कर आती है और ये सारी चीज़ें सुनकर डॉक्टर जो है वो पीछे के दरवाजे से फरार हो जाता है। घर वालों का कहना है कि वो झोला छाप डॉक्टर है, किसी प्रकार की कोई डिग्री उसके पास नहीं है और उसके पास इलाज करवाने से उनके भाई की मृत्यु हो गई। बहन से बातचीत करने का प्रयास किया गया, तमाम मीडिया के साथी मौजूद थे उस बीच। बहन से जब सारी जानकारी एकत्रित करने का प्रयास किया गया तो घर वाले ये मानने को तैयार नहीं अब तक कि उनके बेटे की मृत्यु हो गई है। जैसे ही वो बेहोश होकर घर में गिरता है, उसे तुरंत एम्बुलेंस के माध्यम से लाल बहादुर शास्त्री अस्पताल सुपेला लाया जाता है। वहाँ पहुँचते ही डॉक्टर उसे मृत घोषित कर देते हैं। मगर घर वाले ये मानने को तैयार नहीं, बहन मानने को तैयार नहीं कि उनके भाई की मृत्यु हो गई। उसे अभी भी लगता है कि उसका भाई स्वस्थ होगा और स्वस्थ होने के बाद उसके भाई का इलाज बीएम शाह में कराया जाएगा और वो ठीक होकर घर वापस आ जाएगा। लगातार इस प्रकार के मामले निकलकर सामने आ रहे हैं कि झोला छाप डॉक्टर के पास इलाज कराने से किस प्रकार से लोगों की मृत्यु हो जा रही है, किस प्रकार से हालत और गंभीर हो जा रही है, मगर हालत स्वस्थ नहीं हो रही है। आप लोगों से यही निवेदन है कि किसी भी झोला छाप डॉक्टर के पास ना जाएं। हल्की बीमारी हो, छोटी बीमारी हो, छोटी से छोटी बीमारी का इलाज अपने नज़दीकी मौजूद जो डॉक्टर हैं, जिनके पास डिग्रियां हैं, जिनके पास लाइसेंस है इलाज करने का, उनके पास जाकर इलाज कराएं। सरकारी अस्पताल मौजूद है, उन सरकारी अस्पतालों में जाएं, वहां इलाज कराएं, मगर बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के कोई दवाई ना ले और किसी भी झोला छाप डॉक्टर से अपना इलाज ना कराएं। इस मामले में अब क्या कार्रवाई होती है, वो डॉक्टर पकड़ाता है कि नहीं पकड़ाता, और क्या वो डॉक्टर के पास इलाज करने का लाइसेंस था, क्या उस डॉक्टर के पास डिग्रियां थी, या वो अपने आप ही पैसे कमाने के लालच में लोगों का इलाज करते आया और ना जाने कितने लोगों की तबीयत और ख़राब करते आया। आज इस मृत्यु से उस डॉक्टर का खुलासा हुआ है। क्या कुछ चीज़ें निकल कर सामने आती है, ये देखने वाली बात रहेगी। बन रही हमारे साथ। धन्यवाद।
तो पिया वो, उसके बाद वो ठीक था। हम लोग रायपुर से उसको लेके आए कि चल भाई अब साथ में, अब तो फिर एक रात कम से कम रुकेगा तो हम लोग के साथ रुक जा।
हम्म।
तो घर लेके आए। अभी सुबह में भी सही था, रात में भी सही था, नहाया वहाया, खाना वाना सब खाया। उसके बाद आज सुबह मैं पावर हाउस मार्केट गई, वहाँ से उसको नारियल जूस, अनार जूस सब में उसको मैं सब पिलाई, मैं पूरा पिलाई। उसके बाद बात बात किया, उसके बाद फिर सुस्ती सुस्ती टाइप लग रहा तो मम्मी का मन नहीं हो रहा था, नहीं लग रहा था, तो बोलती जा बेटा उधर हॉस्पिटल है ना, एक तो डॉक्टर है, तो उसको बुला के ले और देखेंगे, अगर सब सही होगा ठीक है, फिर गाड़ी में चले जाएगा, अगर नहीं होगा तो फिर बड़ा हॉस्पिटल लेके जाएंगे करके। वो आया, देखा उसको बुखार था, मेरे भाई को एक सौ एक डिग्री बुखार था, वो चेक किया, वही बताया। उसके बाद भी वो तीन टोक इंजेक्शन लगाया मेरे भाई को।
बताया नहीं कौन सा इंजेक्शन?
नहीं बताया नहीं कि कौन सा लगा रहा हूँ करके, वो लगाया। उसका बोला एक घंटा बाद अगर ठीक नहीं होगा तो मेरे को बुलाना, तो फिर मैं बॉटल भी चढ़ाऊंगा करके। और मेरा भाई ना बॉटल सुई लगाने के बाद उसको अजीब सा लगा, उसका फिर वो बाथरूम में गया कि मैं, मेरे को अच्छा ही लग रहा करके, तो बाथरूम में वो गिर गया, वो नहीं संभाल पाया अपने आप को। उसके बाद ना वो डॉक्टर, मैं इधर मम्मी मेरे चिल्लाने लग गई, बेटा जल्दी आ जल्दी आ, भाई कैसे कर रहा है। मैं बर्तन धो रही थी, उसको छोड़ के मम्मी के पास गई, वो डॉक्टर मेरे को देखा ना, आवाज़ आवाज़ सुना, उसके बाद फिर वो पीछे से भग गया, नहीं आया। उसके बाद फिर हम लोग एम्बुलेंस एम्बुलेंस करके फिर इधर लेके आए।
तो यहाँ डॉक्टर क्या बताया?
यहाँ डॉक्टर बोला कि ये पहले चेक किया तो हाँ बोला सही है। उसके बाद फिर पता नहीं क्या क्या इसमें लगा होगा कि चेक किए। उसके बाद फिर बोलते हैं कि नहीं है आपका भाई करके, उसमें वाइट गमछा लगा दिए थे। मैं फेंक दी वाइट गमछा कि नहीं मेरा भाई ठीक है। अभी उसको एसी में लेके गए हैं, तो वहाँ पर से अभी ठीक होके आएगा। बोले मम्मी लोग भी आएंगे ना तो फिर वहाँ पैसा वैसा लेके आएंगे, उसको बी एम शाह में लेके जाएंगे, फिर वहाँ से ठीक हो। अभी मेरा भाई ठीक है, वहाँ है, हाँ अभी ठीक है।
ठीक है। ठीक है बेटा, है ना? ठीक है।